कोरोना वायरस से लड़ते हुए इंदौर में लॉकडाउन और अनलॉक के संघर्ष के बीच व्यापारियों की जो हालत हुई है, उस पर इंदौर के युवा कांग्रेस विधायक संजय शुक्ला ने कुछ इस तरह से व्यंग लिखकर तंज कसा है। सुनिए उन्होंने क्या लिखा है। अधिकारियों के अवतार में हमारे नेताजी। तुलसी सिलावट इंदौर के मुख्यमंत्री, कैलाश विजयवर्गीय प्रमुख सचिव, कृष्ण मुरारी मोघे संभागायुक्त, शंकर लालवानी गौरव रणदीवे कलेक्टर, विधायक महेंद्र हाडिया निगम आयुक्त तो आकाश विजयवर्गीय एडीएम की भूमिका में। कहते हैं ना कि जिसका काम उसी को साजे और करे तो बुद्धू बाजे। लेकिन इस कोरोना काल में इंदौर में उल्टी ही गंगा बह रही है। जनता द्वारा जिताई गई कांग्रेस की कमलनाथ सरकार को धन और छल के बल पर झपटने वाली वर्तमान शिवराज सरकार ने एक तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कहे अनुसार आपदा को अवसर मान लिया। वर्तमान सरकार के नेता अपनी नेतागिरी करने का एक भी अवसर नहीं छोड़ना चाहते। भाजपा इतने उतावले हो गए हैं कि क्राइसिस मैनेजमेंट में सर्वसम्मति से होने वाले निर्णयों की घोषणा भी वो अधिकारियों की तरह करने लगे। पहलवान यानी तुलसीराम सिलावट। बहती गंगा में अपनी बनेठी ऐसी धोई कि उन्हें भाजपा ने जल संसाधन मंत्री का पद सौंप दिया। लेकिन पहलवान तो पहलवान ठहरे। वो इंदौर में दाव पेच ऐसे लड़ा रहे हैं कि मानो इंदौर के मुखिया यानी मुख्यमंत्री पद का अलग से दायित्व उन्हीं के पास हो। वो सावेर में घर घर इस तरह से तुलसी लगा रहे थे कि अब उन्हें खुद ही कोरोना के चलते अपने घर में कैद होना पड़ा। खैर ईश्वर से खैर ईश्वर से प्रार्थना है कि पहलवान जल्द अखाड़े में उतरे और अपनी करतबबाजी इसी तरह से जारी रखें। अब बात करें कटे हाथ के ठाकुर की। आप समझ ही गए होंगे, इंदौर में कैलाश विजयवर्गीय जी। ऐसे भाजपा के कद्दावर नेता हैं जिन्हें अपना गृह क्षेत्र छोड़कर बार बार दिल्ली में हाजिरी लगाने के साथ साथ इधर उधर के राज्यों में विजय की सेटिंग करने के लिए भेज दिया जाता है। कैलाश जी भी शाम दाम दंड भेद की नीति विजयश्री पाने के लिए अपनाते हैं। अगर तब भी बात नहीं बने तो उनके पास एक और नीति है, जिसके बारे में सिर्फ़ वे ही जानते हैं। फ़िलहाल वे इस कोरोना काल में इंदौर में प्रमुख सचिव की भूमिका निभा रहे हैं और फ़ोन के ज़रिए अपनी पार्टी के संभागायुक्त कलेक्टर से लेकर निगम आयुक्त और एडीएम पुत्र को इशारे करते रहते हैं। अब बात करें पार्टी के संभागायुक्त यानी कृष्ण मुरारी मोघे जी की तो बीच में फूफा जी की भूमिका निभा रहे थे। उन्हें जैसे तैसे भतीजे को मनाया, तब कहीं जाकर मोघे जी का चेहरा थोड़ा खिला। चूँकि उनके पास संभाग का जिम्मा है तो वो घोषणा भी एक अधिकारी की भूमिका के रूप में कर रहे हैं और मीडिया में बाइट देते नज़र आते हैं कि इंदौर फला से फला तारीख तक खुलेगा। हमने इस विषय पर ये निर्णय लिया, हमने उस विषय पर वो निर्णय लिया आदि। इधर सांसद शंकर लालवानी जी और नगर अध्यक्ष गौरव रणदीवे जी भी कलेक्टर द्वय भूमिका में हैं। हालाँकि क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में शहर हित में निर्णय सर्वसम्मति से लिया जाता है, इन निर्णयों की घोषणा, आदेश, निर्देश कलेक्टर को करना होते हैं, किंतु ये भाजपा सांसद और नगर अध्यक्ष का उतावलापन ही है जो उन्हें कलेक्टरी करने पर मजबूर कर देता है और वो सीधे अपनी फेसबुक पर लाइव आते हैं या मीडिया साथियों के पास झट से जाकर शहर को सूचित करते हैं कि हमने शहर हित में निर्णय लिया है कि शहर में एक दिन लेफ्ट तरफ की दुकानें खुलेंगी तो दूसरी तरफ राइट तरफ की, क्योंकि हमें कोरोना से जुड़े सूत्रों से पता चला है कि कोरोना लेफ्ट राइट की भूमिका में वार करेगा, इसलिए जिस दिन लेफ्ट में कोरोना आएगा उस दिन राइट की दुकानें खुलेंगी और जिस दिन कोरोना अपना कहर राइट में ढहाएगा उस दिन हम लेफ्ट की दुकानें खोलेंगे। इससे कारोबार भी चलता रहेगा और कोरोना से भी बच जाएंगे। अब आते हैं हमारे बाबा यानी विधायक महेंद्र हार्डिया जी। वो शहर खुल जाने के बावजूद कई दिनों तक लॉकडाउन का पालन करते रहे, लेकिन जैसे ही अंडे का ठेला पलटा, जैसे ही निगम ने ज्यादती की, वैसे ही विधायक जी ने अवतार लिया और निगमायुक्त के रूप में प्रकट हो गए। बाबा ने भी ऐसा वर्धा चलाया कि अगले ही दिन निगम ने कह दिया, तुम जानो तुम्हारा काम जाने। उस दिन से आज का दिन है, ना चालान कटाई की खबरें सुर्खियों में है, ना कोई ठेला पलटा। वो बात अलग है कि भाजपाई से अधिकारी बने नेता बयानबाजी से बार-बार पलटते रहे। निगमायुक्त हो तो ऐसा होना चाहिए जो अपनी ही प्रशासनिक मशीनरी यानी पार्टी के खिलाफ ही आंदोलन की चेतावनी दे दे। अब बात करें इंदौर के सबसे युवा विधायक आकाश विजयवर्गीय की, तो वो कोरोना काल में लॉकडाउन के दौरान ऐसे पिच पर जमे रहे कि एडीएम की तरह अनुमतियों के चौके छक्के लगाते रहे। पुत्र जो तो ठहरे कद्दावर नेता के, वे विधायक भले ही तीन नंबर के हों लेकिन अपने क्षेत्र में नीति पूरे दो नंबर वाली चलाते हैं। अभी जब अंडे का ठेला पलटा था तो ये पोस्ट भी जमकर वायरल की गई थी कि निगम वालों के लिए तो हमारे आकाश भैया ही ठीक हैं जो बल्लेबाजी कर अच्छे अच्छों के डंडे उखाड़ देते हैं। अपने चक्र से सबको चक्कर घिन्नी करने वाले टोपीधारी पूर्व विधायक सुदर्शन गुप्ता भी अपने पुराने रौब से अभी तक उबर नहीं पाए और जनहित के छोटे मोटे कार्यों में एक भ्रष्ट बाबू की तरह अड़ंगेबाजी करते रहते हैं। जब तक उन्हें भेंट पूजा ना चढ़ा दी जाए, मामा जी की वापसी के बाद से बाबूजी का चक्र और तीव्र गति से चकरा रहा है। वो इतना तीव्र घूमता है कि क्षेत्र में होने वाले विकास की गर्दन तक काटने को उतारू है। इन सब का कुल मिलाकर नतीजा ये निकल रहा है कि प्रशासनिक कामकाज संभाल रहे अधिकारियों ने एक गुप्त बैठक बुलाई और अज्ञात संसद में प्रस्ताव पारित करने वाले हैं कि इन सारे नेताओं का अधिकारियों का दायित्व सौंपा जाए और अधिकारियों को चुनाव लड़वाया जाए। सत्ताईस सीटें तो अभी खाली हैं, तो सत्ताईस अधिकारी पहली खेप में फिलहाल ही एडजस्ट हो जाएंगे। देश के इतिहास में ऐसा पहली बार ही नहीं हुआ कि कोई अधिकारी नेता ना बना हो। पूर्व केंद्रीय मंत्री यशवंत सिन्हा आईएएस से त्यागपत्र देकर नेता बने। इसी तरह आईएएस इंदौर कलेक्टर रहे अजीत जोगी भी नेता बने और राज्यसभा से लेकर छत्तीसगढ़ के सीएम तक रहे।
पूर्व आईपीएस रुस्तम सिंह भाजपा की पिछली सरकार में कैबिनेट मंत्री रह चुके हैं। और भी कई अधिकारी जब नेताओं की टांग अड़ाई देखते हैं तो उनके मन में भी ये ख्याल आता है कि क्यों ना अफसरी छोड़कर खादी पहन लूं। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.